नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF News, आपके साथ मैं हूं Namrata Chaudhary. कहते हैं सच्चा प्यार आपकी जिंदगी बदल देता है। मैं कोई लव गुरु के तौर पर आपको यह बात नहीं बता रही हूं, ये पुरानी कहावत है जो चली आ रही है और अब लॉरेंस बिश्नोई के मामले में भी यही कहावत सही साबित होती हुई नजर आ रही है। लॉरेंस बिश्नोई ये कोई नया नाम नहीं है, बच्चा बच्चा इससे वाकिफ है। हालांकि लॉरेंस बिश्नोई को लेकर एक अलग तरीके की स्ट्रैटेजी लोगों के दिमाग में बैठ गई है। लॉरेंस बिश्नोई को कुछ लोग देशभक्त कह रहे हैं, कुछ लोग लॉरेंस बिश्नोई को देशभक्त गैंगस्टर कह रहे हैं, तो वहीं कुछ लोग उसे सिर्फ गैंगस्टर के तौर पर देखते हैं जो जेल से अपने गैंग को चला रहा है। लेकिन आपको याद होगा लॉरेंस बिश्नोई का एक इंटरव्यू सामने आया था जो जेल से ही उसने दिया था, अभी कुछ वक्त पहले की बात है, और उसमें उसने कहा था कि यूनिवर्सिटी के एक केस में मैं तो अंदर गया था और देखिए तब से अंदर ही मैं हूं। लेकिन लॉरेंस बिश्नोई के तार देश के कोने-कोने के साथ-साथ विदेशों में भी फैले हुए हैं। सिद्धू मूसेवाला का केस आपको याद होगा, लॉरेंस बिश्नोई गैंग का नाम सामने आया। बाबा सिद्दीकी की मौत हो जाती है, उनकी हत्या कर दी जाती है और उसमें भी लॉरेंस बिश्नोई के गुर्गे ही जिम्मेदारी ले लेते हैं। अब लॉरेंस बिश्नोई का अगला टारगेट कौन है, ये कयासबाजी लगाई जा रही है, क्योंकि लॉरेंस गैंग की तरफ से कहा जा रहा है कि एक स्टैंड अप कॉमेडियन है जो हिंदू देवी देवताओं का अपमान करता है और कहीं ना कहीं लॉरेंस गैंग के जो गुर्गे हैं जो इस तरीके की बातें कर रहे हैं उनके इस बयान को मुनव्वर फारूकी से जोड़कर देखा जा रहा है। हालांकि इन सबसे इतर salman khan और काला हिरण और बिश्नोई समाज की नाराजगी, इससे भी आप इत्तेफाक रखते ही होंगे। लेकिन जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा कि सच्चा प्यार आदमी की जिंदगी बदल देता है, वो जिंदगी लॉरेंस बिश्नोई की कैसे बदली गई है ये जरा आप जान लीजिए। लॉरेंस बिश्नोई का जन्म एक संपन्न परिवार में हुआ। उसके पिता कांस्टेबल थे और अच्छी खासी सैलरी थी, अच्छा खासा घर परिवार भी चल रहा था। लॉरेंस बिश्नोई ने अपने स्कूल की पढ़ाई को कंप्लीट करना शुरू किया, बिल्कुल उस तरीके से जैसे आप करते हैं, हम करते हैं, एक आम लड़के की तरह। वहां पर लॉरेंस बिश्नोई की मुलाकात एक लड़की से हुई। ये प्यार था पहली नजर वाला, ठीक उसी तरह जैसे आपको भी कभी-कभी हुआ होगा। उसके बाद ये प्यार इस तरीके से परवान चढ़ा कि लॉरेंस बिश्नोई और उसकी गर्लफ्रेंड ने चंडीगढ़ की एक यूनिवर्सिटी में साथ-साथ एडमिशन लिया और सपने संजोए, आगे बढ़ेंगे, अपना आशियाना बसाएंगे, अपनी दुनिया बसाएंगे। लेकिन वहां पर लॉरेंस बिश्नोई छात्र राजनीति में आ गया। उसने अपना खुद का एक संगठन बनाया जिसका नाम सोपू यानी student organisation of Punjab university था। लॉरेंस बिश्नोई ने चुनाव तो लड़ा अध्यक्ष बनने के लिए, लेकिन वो बन नहीं पाया और ये जो हार उसकी हुई, इस हार ने लॉरेंस बिश्नोई को अंदर तक तोड़ दिया। लॉरेंस बिश्नोई बहुत ज्यादा गुस्सैल हो गया। साइड बाय साइड उसकी love story भी चल रही थी, लेकिन बताया यह जाता है कि इस छात्र संगठन के दौरान लॉरेंस बिश्नोई के कई दुश्मन भी बन गए और बताया तो यह तक जाता है कि इन दुश्मनों ने लॉरेंस बिश्नोई की गर्लफ्रेंड को जिंदा जला दिया था।
ये वो पड़ाव था लॉरेंस बिश्नोई की जिंदगी में कि उसने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और वो आगे बढ़ता चला गया और यहीं से उसके गैंगस्टर बनने की शुरुआत हो गई। और उसके बाद की कहानी पूरा देश जानता है और अब तो विदेश में भी लॉरेंस बिश्नोई के चर्चे हैं। लॉरेंस बिश्नोई का नाम हाल ही में उस वक्त आया जब बाबा सिद्दीकी की हत्या कर दी गई। कुछ घंटे तक तो किसी ने कोई जिम्मेदारी नहीं ली, लेकिन उसके बाद लॉरेंस बिश्नोई का नाम सामने आ गया। इसमें गिरफ्तारियां भी हुई हैं और जो लोग पकड़े गए हैं उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि हाँ, वो लॉरेंस बिश्नोई गैंग के सदस्य हैं। अगला टारगेट कौन होगा? salman khan को लेकर कहा जा रहा है, मुनव्वर फारूकी को लेकर कहा जा रहा है, लेकिन पुलिस के सामने ये बड़ी चुनौती है कि जेल से इस पूरे गैंग को एक्टिव लॉरेंस बिश्नोई कैसे कर रहा है। लेकिन कितनी अजीब सी बात है ना कि एक लड़का जेल से बैठकर पूरा गैंग चला रहा है और सबसे बड़ी बात, जेल में बैठा बैठा ये नॉर्मल सा लड़का गैंगस्टर बन गया। वो लड़का जो कभी प्यार में पागल था, वो लड़का जो आपके और हमारी तरह अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाना चाहता था, कोई पैसे की तंगी नहीं थी, कोई गलत आदत का शिकार नहीं था, अचानक से कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में उसको छात्र राजनीति का कीड़ा लगा और उसके बाद की कहानी आपके सामने है। लॉरेंस बिश्नोई की ये जो खौफनाक Love Story है, इसकी चर्चा बहुत कम होती है, तो सोचा आज आप तक ये स्टोरी पहुंचाएं। आप बताइए लॉरेंस बिश्नोई की इस Love Story को लेकर आप क्या राय रखते हैं और लॉरेंस बिश्नोई आपकी नजर में क्या है? देशभक्त गैंगस्टर या फिर देशभक्त गैंगस्टर? कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमें जरूर दीजिएगा। नमस्कार।